60 second में जानेंगे Google Chrome में history कैसे delete करते हैं उसके लिए right side में यहां देखिए three dot मिलते हैं इस पे click कर दीजे नीचे आपको history का option मिलता है यहां cursor ले जाएंगे तो यहां देखिए यह है history का option ठीक है इस पे click करते ही history का page open हो जाएगा left hand side में हमें clear browsing data मिलता है इस पे click कर दीजे तो कुछ ऐसा option आपके सामने open हो जाएगा यहां पर हमें दो option मिलते हैं basic और advance basic में अगर आप करेंगे तो सिर्फ यह आपको तीन option मिलेंगे और अगर advance में करेंगे तो यहां पर देखिए कई सारे option आपको मिलते हैं जो option आप रखना चाहते हैं वो option आप यहां से रख सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि कोई option डिलीट ना हो तो यहां से uncheck कर दीजेगा ठीक है माल लीजे कि हम सबको delete करना चाहते हैं तो हमने सबको select रहने दिया अब यहां से time range decide कर लेते हैं इस drop down पर click करके आप अपने time range decide कर सकते हैं तो माल लीजे कि हम last hour ही रहने देते हैं ठीक है उसके बाद यहां से देखिए clear data पर click करते ही आपकी जो history है वो पिछले घंटे की delete हो गए